कि नमस्कार दोस्तों कि आज की वीडियो में आप देखेंगे एक हमारे बिनोत भाई हैं जो कि महराatre से हमें कल वाटसव पे कमेंड किये थे कि हमारी 39 सिंच की टीबी है उसमें ज्चिश लगाने के लिए और के लगाए और अभी वह नमबर भी दिये हैं उसके इमेज भी जये जो कि हम अभी आपको दिखा रहे हैं इस्क्रीन पर पहले आप कुछ बाते हैं जो कि बहुत बिश्चेस ध्यान दे कर आप उसे समझ ले कि मैंने जो वीडियो बनाया था इस्टी की कोई भी इस्टी आप कहीं भी लगा सकते हैं यह सत्य है और आप कर भी सकते हैं मैंने किया ह और यहां तक मैं बता दे रहा हूं कि आप एस्टी ही नहीं आप वर्टिकल सेक्शन भी अलग से लगा सकते हैं आप उसके माइक्रो कंट्रोलर यानि जो 88-73 हमारी इस समय चाइनीज किटों में लगके आ रही है CRT के आप के ओल उसको माडूल बनाके और आप सारे सिस्टम क का पहले से रहेगा और बाकी अगर उसके सिस्टम कंट्रोल आइसी भी अगर खराब है तो आपके ओल माडूल के रूप में इस 88-73 को भी यूज कर सकते हैं आप इसकी वीडियो हम अलग से बना देंगे क्योंकि वह इतना आसान है बस आपको इतना मालू होना चाहिए कि हमक को थोड़ा सिंक्रोनाइजिंग करना पड़ता है यानि कुछ रेजिस्टेंस और डाइबोड के द्वारा जीनर के द्वारा आप उसे जो है पीएप के द्वारा आप उसे जो है बहुत आसानी से सिंक्रोनाइजिंग कर सकते हैं मिला सकते हैं और वह जो है परफेक्ट प्र काम करते हैं यानि कोई किसी के स्वाप पर आकर या कहीं अपने तरीके से सीखता है और जैसे जैसे उस सीखता है उसी लेबल का वो काम भी करता है तो इसमें कहीं से कोई प्राब्लम ऐसा नहीं है अगर आप नहीं जानते हैं तो उसे हम आपको बताएंगे क्योंकि इसके आग आने वाला टेक्नालोजी और भी इससे जो है हाई है और हाई होने के साथ साथ इजी भी हो जाता है साना समझे लेकिन अगर नहीं हम कोई चीज जानते हैं तो हमारे लिए वह बहुत ही बड़ा दिखेगा लेकिन आपको इसमें हम बता दें कि आज इसी एस्टी के बारे में ब यह पिन नंबर एक से सुरू करते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस यानि दस पिन की एस्टी होती है अब इसमें देख लीजिए यह एस्टी जो अभी हम आपको नंबर यहां पर दे देंगे उसके स्क्रीन साट ले सकते हैं क्योंकि यह आप एक ही युनिव पर सकता है लेकिन यह आपको अगर वर्टिकल सप्लाई नहीं देनी है तो उस पीरियड में यह एस्टी आपको एक कामन रूफ से उन्तिस इंची इकीस इंची या 14 इंची या जो भी कहीं भी आप इसे जो है यूज कर सकते हैं और एक और एस्टी के बारे में बताएंगे जिसे यल जी उसमें अपने यूज किये हैं उसको भी आप यूज कर सकते हैं उसमें वर्टिकल सप्लाई यह उसका हमलक बताएंगे इसमें वर्टिकल सप्लाई नहीं दि लिया गया है अब आप देखिये कि इनकी जो एस्टी है जानि बिनुछ जी की जो हमारे महाराश से तो उनकी est की image यह है और यह जो हम आपको बता रहे हैं इस नमबर का यह है अब दोनों में टैली कर लिजिए अब टैली करने के बाद हम आपको बताते हैं कि इसमें क्या है कि नमबर एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, यह यहां पे जो है, यह छह तीन जो है, इसमें सब में जो है, 110 या 125 जो भी यहां सप्लाई इन होगी, यह सब में बैंडिंग में रहेगी, और इसमें भी रहेगा, लास्ट वाले में, क्योंकि एक सोसी बोल्ट CRT के लिए यहां पे बनता ह अब आपको इस्ट के वरे में बता दें, कीमा लेजे कोई भी इस्टी है, वहां पे horizontal output transistor का collector होगा, फर्स्ट, दूसरा होगा 110 की सप्लाई जहां इन होगी, कोई भी इस्टी हो, आप उसे बारिकी से समझें, एक चीज, इन होगा 110 की सप्लाई, कोई भी इस्टी में कहीं भी आउट होगा है, यहां से जो सप्लाई, यानि कलेक्टर के लिए, वह आपको एक बिन होगा, अब आपको कोई भी इस्टी नहीं मिल रही है, तो आपको क्या करना है, इस सब को जो है, कट कर दीजिए, अगर जैसे कोई भी CRT TV की किट है, अगर उसमें इस्टी लगा है, तो उस इस्टी में देखिए, एक तो होगा कि वर्टिकल की सप्लाई भी इस्टी से ही ली गई होगी, और एक कंडिशन ही होगा कि वर्टिकल की सप्लाई उसमें से नहीं ली गई होगी, क्योंकि इसमें वर्टिकल की सप्लाई लेते हैं, जहां तक है, क्योंकि साउंड की सप् कोई भी एस्टी हो दूसरी बात अगर उसमें वर्टिकल की सप्लाई व्यूज नहीं की गई है तो वहां पे हमको जो है तीन यहां पे तीन जो हमको आउटपुट की जरूरत पड़ती है एक यह इनपुट हो गया और यह सेकंडरी आउटपुट हो गया आउटपुट मतलब यह हुआ कि हमको जो है ABL और हीटर और एक जिसे आप कहते होंगे AFC जिसे आप कहते होंगे AFC AFC, AFC आटोमेटिक फ्लाइबैक कंट्रोल AFC हो गया और यह हो गया हीटर, HT यह हो गया हीटर और यह हो गया AFC अब देखिए इसी यह हीटर में से यानि फ्लाइमेंट में से ही AFC को बनाया गया है और आप बना भी सकते हैं अगर किसी में AFC अलक्स नहीं दिया गया है उसमें क्या होगा कि आपको कहीं भी यूज़ करेंगे बहुत थोड़ा सांतर करना पड़ेगा इस रेजिस्टेंस के माल को कम जादा करके या पी एफ के बैल्यू को कम जादा करके और नहीं तो अक्सर करें यह जो है मैचिंग हो जाते हैं और इस समय के मालिजे जो लेठेस्ट किआं उन में आप one k रिस्टन्स लगा के या 10 के रेस्टन लगाके वहाँ पे आप 8.2 वोल्ट का जीनर से जो है इसके यहां पे जो है एक जीनर लगाके और उसके एफसी को जो है ले सकते हैं अगर कहीं अधर एस्टीमेश से मैच करा ना होगी लेकिन फिरहाल आज आप इसके पारे में जाने इनका जो सेम मैटर है आ तो आप वहां से देखेंगे, यहां से जो स्टार्ट होगा, clockwise, 1, 2, 3, 4 करके, तो उसी हिसाब से आपको देखिए, यहां जो है, इस ST का विशेज रूप से ध्यान दे, क्योंकि यह ST को आप बहुत अच्छी तरीके से जानते होंगे, यह 29 इंच में भी उज होगा, और हमारा 21 मतलब आप कहीं भी यूज कर सकते हैं से, लेकिन यह आपका जो है, एक नार्मल होती है, आप सोने होंगे, चालिस होदा के, और दस दस, यानि यह कामन है, और एक है, एक हजार तीन, तो यह सब जो है, इसके इंटर्नल, यह जो डाइक्राम है, ऐसे ही है, यह ST क्या है, कि आ आती है, तो उसका नमबर भी अभी हम आपको यहां पे डिटेल देंगे, और इसी स्क्रीन साट अब ले सकते हैं, और विएसे आप पहले इस नमबर को देख लें, और एकी स्क्रीन साट ले ले, अब यहां पे देखें, यह जो 100 सी वोल्ड की सप्लाई बनी है, यह इंटर् आपको यह प्रिंट करना पड़ेगा, यानि प्रिंट जो है, सबको इसको फिरी कर देना पड़ेगा, यह जो ग्राउंड है, आपको ग्राउंड के ओल यहां पे, इस पिन नमबर साट पे जोड़ना है, अगर इसके होल भी आपको पीसी भी पे ना बैटेश को लगाने से पतली प्रिंट यानि हीटर की सप्लाई जरूब चक्करे मल्टीमेटर से, अगर कहीं भी पिन आउट होती है, तो उस जगे पे निसान लगा के मार कर से, और आप वहां पे इस एस पिन को पहले बैठा दीजिए, और सारे पिन को जो ट्रेक गय है, इसके कट कर दीजिए, इ पिन नमबर चार पे एक जंपर वायर के द्वारा वहां पे इन करा दीजिए, उसके बद जो पिन नमबर दो है, कलेक्टर पे एक वायर के द्वारा उससे भी जो है, वहां पे जोड दीजिए, अब बचे, यहां पे, अब यह क्या है, कि आपको बता दें, यह जैसे हमारा ह यहां पे यह योग के लिए है योग क्वाइल के लिए यानि बिट्त जो होती है हमारी चोड़ाई यह भी योग पे जाएगा और यह भी योग पे जाएगा यह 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 इस बहुत काम की हju है इस से आप यानि चोड़ाई को है कमजादा कर सकते हैं यहां पे इसके आगे बढ़िएगा तो यहां से जो है बिट्ट हमारी बढ़ेगी यहां पे पिन नूमबर एगर जाएगे तो बढ़ेगी यहां पर एक कामन रहेगा जो इसकी फिक्स चोड़ाई होगी यानि जो आप इससे आउपूट लेंगे उसके बाद आप नीचे की तरफ आएंगे पिन नमबर दो पिन नमबर दो और पांच और यह यहां पर नहीं लेना यहां पिन नमबर तीन पांच छे यहां जैसे जैसे आप अंदर की तरफ आएंगे तो यह बिट्स छोटी होती चले जाएगी यानि ज्यादा नहीं छोटे होगा जिस हिसाब से डिजाइन होगा उस हिसाब से इसकी तो यहां दोनों सुभदा है यहां पर अगर आपका यहां चोड़ाई बढ़ जा रहे हैं भग जा रहे हैं तो आप सीधे नीचे की तरफ आएए और यहां पर जो है जैसे जैसे नीचे आएंगे आपकी चोड़ाई कम होती जाएगे यहां पर बढ़ेगी यहां और इसके जैसे आप यह दोनों जो है एक कामन हो गए क्यानि उपर की तरफ गए आप बढ़ गया उसके बाद एक नार्मन हो गया अब आपका अगर इसके बाद भी जो है स्क्रीन बढ़ी हो रही है तो यहां से जाए एक बार और कम होगा फिर नहीं हो सकी मुबाइल की इंटर्नल स्पेस कम होने कवजासे उसके लिए सोरी यहां पर आपको बता दें कि यह सब जो आपको बता हैं काम करने के लिए इसके लिए आपको CRT बेस को नीचे ही रखना है और इसे तब तक नहीं लगाना है वहां पे पिक्चर टूब पे कि ज उसके बाद जब किलेर हो जाए कि वह सप्लाई उतना वहां पे आ रही है उसके बाद CRT बेस को यहनी पिक्चर ट्यूब पे लगाएं और दूसरी बात यह है कि आपको अगर किसी CRT टीवी में अगर उसके IC की प्रॉबलम है या IC खराब है और आप उसे चाहते हैं कि वही क कंट्रोल को चेंज करें और पूरी जो है एक छोटी सी माडूल की तरह जो हम उसे डिजाइन भी कर सकें तो उसके लिए आपको हम प्रयास करेंगे बहुत जल्द एक वीडियो आपको देंगे तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में तो मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले क्योंकि मैं एक डानिक से रिलेटेड वीडियो आपके लिए लाता रहता हूं तो थेम्कु दोस्तों और मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक नएक टापिक के साथ